पूरी दुनिया में पक्सों की दस हजार से कुछ जाला पिर जाते अब पाई जाती है सभी के दो पंजे दो पंक और एक गरदन होती है लेकिन इनी में से एक ऐसा पक्सी है जिसके एक अलागी पहचान है जो आस्मान का सीनचीर के हचारों मीटर उपर 120 किलो मीटर पिरती घंटे की रपतार से उड़ता है जो खुद के कहीं गुना अधिक बजन के सिकार को पंजो में दोबोच कर आसमान में उड़ जाता है जिसे हम बाज के नाम से जानते हैं और एक बाज इतना बड़ा मुकाम हासिल करता है सिर्फ अपनी ट्रेनिंग की बज़े से अगर आप इस दुनिया में एक बड़ा मुकाम हासिल करना चाहते हैं तो आपको एक बाज से बाज बनने का सफर पुरा जानना बहुत जरूरी है क्योंकि 25 से 30 की उमर आने के बाद लोगों को रिस्क लेने से डर लगता है लेकिन एक बाज की जीवन की सुरुआत ही रिस्क से होती है जिस उमर में बाकी पक्सियों के बच्चे चीजी करना सीखते हैं उस उमर में मादाबाज अपने बच्चों को पंजों में दवाच कर 1000 किलोमीटर उपर उड़ जाती है उसे ये बताने के लिए कि तेरा जन्म आश्मान का सीना चीर के सबसे उपर उड़ने के लिए हुआ है तेरा जन्म पक्सियों का बाद सावनने के लिए हुआ है इतनी हाई रिस्क ट्रेनिंग होने के बाद इस दुनिया को एक बाज मिलता है दोस्त अगर जिन्दगी में सकसेज होना है तो ये बाज की पांच आदत अपना लो नमबर एक जब आंदी तूपान आते हैं जब बारी साती है तो सारे पंची छिपकर बेट जाते हैं लेकिन बाज को बड़ा मज़ा आता है जब तेज हवाई चलती है तो बाज उन हवाओ के सारे तेजी से उड़ता है और उड़ते उड़ते वो बादलों से भी उपर पहुँच जाता है और ये बात हमें सिखाती है कि मुसीबत में भी मज़ा ढूंडो नेपोलियल हिल ने एक बार कहाता कि हर बड़ी चुनोती अपने साथ एक बड़ा अपसर लेकर आती है तो तुम भी उस बाज की तरह अपने अपसर को पेचानो नमबर दो बाज कभी भी मरे हुए जानवरों को नहीं खाता वो हमेशा जिन्दा सिकार करता है और हमें इस बाज से ये सीख मिलती है कि जो हमारा पास्ट है वो बीच चुका है वो मर चुका है अपनी पास्ट की पुरानिया दे जो तुम्हें तंकरती है उन्हें बही रहने दो जहां उसकी जंगे है और तुम्हारे पास्ट की जंगे है तुम्हारे पास्ट में उसे बर्तमान में जंगे मत दो नमबर तीन बाज की वीजन बहुत ज़्यादा केलियर और बहुत ज़्यादा इफ्त्रों होता है बाज अपने सिकार को 5 किलो मिटर दूर से ही देख लेता है और जब उसे एक बार अपना लक्षे दिख जाता है फिर चाहे रास्ते में कितनी ही मुसीबते क्यों ना आए वो अपने लक्षे को हासिल करके इदम लेता है और हमें इस बाज से ये सीख मिलती है कि अपना बीजन की लिए रखो और उसा हासिल करने में फिर चाहे कितनी ही मुसीबते क्यों ना आए पर पीछे मत थटो नमबर चार बाज अकेला उड़ता है और बाज की पक्सियों के मुकाबले सबसे उचाई पर उड़ता है बाज अकेला उड़ेगा लेकिन चिडिया या और छोड़े पक्सियों के साथ नहीं उड़ता है बाज हमेंसा बाज के साथ उड़ेगा या फिर अकेला और ये बात हमें सिखाती है कि छोटे सोजवाले लोगों से हमेसा दूर रहें क्योंकि तुम जैसी संगती में रहोगे बैसे तुम बन जाओगे बाज अपने गोसले से नर्म गास को निकाल देता है क्योंकि बाज का जो बच्चा होता है वो उसमें कमफर्ट एवल ना हो सके क्योंकि अगर वो उसमें कमफर्ट एवल हो गया तो बही रहना पसंद करेगा लेकिन बाज ऐसा कभी नहीं होने देता बाज एक पक्सी है और उसे भी ये बात पता है कि there is no growth in comfort zone लेकिन हम इनसान होने के बावजूद भी कहीं लोग इस बात को समझते ही नहीं कि आप जितना ज्यादा comfort zone में रहोगे आपकी life आने वाले time में उतनी ज्यादा uncomfortable हो जाएगी